प्रधानमंत्री narendra modi ने uttar pradesh में करीब बयालीस हजार करोड़ रुपए की विकास परियोजनाओं का किया लोकार्पण और शिलान्यास। आजमगढ़ में एक जनसभा को किया संबोधित, कहा 2019 में हुई घोषणाओं को देश ने पूरा होते देखा। पिछली सरकारों पर लगाया जनता की आंखों में धूल झोंकने का आरोप। आज मिलेगी छत्तीसगढ़ की महिलाओं को महतारी वंदन योजना की पहली किस्त। प्रधानमंत्री narendra modi वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए 70 लाख महिलाओं के खाते में पैसे करेंगे ट्रांसफर। संदेश खाली मामले के मुख्य आरोपी पूर्व टीएमसी नेता शाहजहां शेख की बशीरहाट की अदालत में पेशी। उच्च न्यायालय के आदेश के बाद बंगाल पुलिस ने शाहजहां शेख को किया था सीबीआई के सुपुर्द। बिहार में अवैध रेत खनन मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने लालू प्रसाद यादव के करीबी सुभाष यादव को गिरफ्तार किया। ईडी की छापेमारी में सुभाष यादव के ठिकानों से 2 करोड़ रुपए से अधिक कैश जब्त। भारत बना दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल मैन्युफैक्चरर। बीते 10 साल में संतानवे फीसदी तक आत्मनिर्भरता के साथ 7,500 फीसदी बढ़ा निर्यात। भारत ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में सुधार पर एक बार फिर दिया जोर। यूएन में भारत के स्थायी प्रतिनिधि रुचिरा कंबोज ने वीटो शक्ति पर जताई चिंता, कहा सुधार प्रक्रिया में वीटो नहीं बनना चाहिए बाधा। और बैडमिंटन में फ्रेंच ओपन के खिताबी मुकाबले में आज सात्विक चिराग की जोड़ी का चीनी ताइपे की जोड़ी से होगा सामना। इस सत्र में लगातार तीसरे फाइनल में खिताब की तलाश में उतरेगी भारतीय जोड़ी। और DD News पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं रितु वर्मा। खबरों को विस्तार से देखते हैं। प्रधानमंत्री narendra modi ने uttar pradesh के दौरे पर आजमगढ़ में 34,700 करोड़ रुपए की लागत से कई विकास पहलों का उद्घाटन, लोकार्पण और शिलान्यास किया। देश के विमानन क्षेत्र को बढ़ावा देते हुए पीएम मोदी ने देश भर में 15 हवाई अड्डों के नए टर्मिनल भवनों का उद्घाटन और शिलान्यास किया।
पीएम ने uttar pradesh में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के अंतर्गत 3,700 करोड़ रुपए से अधिक की लागत से बनी 744 ग्रामीण सड़क परियोजनाएं राष्ट्र को समर्पित की। पीएम ने कहा कि परिवारवादी पार्टियों के शासनकाल में इतने विकास कार्यों का होना असंभव था। उन्होंने पिछली सरकारों पर आजमगढ़ और पूर्वांचल की छवि को नुकसान पहुंचाने का आरोप भी लगाया।
भ्रष्टाचार में डूबी परिवारवादी सरकारों में इतने बड़े पैमाने पर विकास कार्य असंभव था। पिछली सरकारों में आजमगढ़ और पूर्वांचल ने पिछड़ेपन की तकलीफ ही नहीं उठाई, बल्कि इस दौर में यहां की छवि खराब करने में भी कोई कमी नहीं छोड़ी गई। जिस तरह पहले की सरकारों में यहां आतंक को, बाहुबल को संरक्षण दिया गया, वो पूरे देश ने देखा है। इस परिस्थिति को बदलने के लिए यहां के युवाओं को नए अवसर देने के लिए भी डबल इंजन सरकार लगातार काम कर रही है।
पीएम मोदी ने विकास कार्यों की सौगात को चुना-, चुनावी चश्मे से न देखने की हिदायत भी दी। पीएम ने कहा कि पिछली सरकारें चुनाव के समय सिर्फ घोषणाएं करती थीं।
जब मैं एनालिसिस करता तो तीस तीस पैंतीस पैंतीस साल पहले घोषणा हुई, कभी चुनाव के पहले पत्थर गाड़ देते थे आकर के, फिर खो जाते थे, पत्थर भी खो जाते थे, नेता भी खो जाते थे, यानी सिर्फ घोषणाएं होना। और मुझे याद है जब 2019 के वर्ष में मैं कोई भी योजना घोषित करता था या शिलान्यास करता था तो पहला हेडलाइन यही बनता था कि देखो भाई ये तो चुनाव है इसलिए हो रहा है। आज देश देख रहा है मोदी दूसरी मिट्टी का इंसान है। 19 में भी जो हमने शिलान्यास किए वो चुनाव के लिए नहीं किए थे, आज उसको धरातल पर उतरते हुए देख सकते हैं, उद्घाटन कर चुके हैं। और आज 24 में भी कोई मेहरबानी करके इसको चुनाव के चश्मों से न देखें। ये विकास की मेरी अनंत यात्रा का अभियान है और मैं 2047 तक विकसित भारत बनाने के संकल्प के लिए तेज गति से दौड़ रहा हूं, तेज गति से देश को दौड़ा रहा हूं। दोस्तों।
पीएम मोदी ने uttar pradesh में रेल और सड़क बुनियादी ढांचे को सुदृढ़ बनाने के लिए सत्ताईस हजार करोड़ रुपए से अधिक की परियोजनाओं का शुभारंभ किया। प्रधानमंत्री ने गंगा नदी पर एक रेल पुल सहित गाजीपुर शहर और गाजीपुर घाट से तारीघाट तक एक नई रेल लाइन का भी उद्घाटन किया। उन्होंने गाजीपुर सिटी तारीघाट दिलदार नगर जंक्शन के बीच एमईएमयू ट्रेन सेवा को भी हरी झंडी दिखाई। प्रधानमंत्री narendra modi ने कार्यक्रम में शामिल होने से पहले विकास परियोजनाओं से जुड़ी एक प्रदर्शनी का भी अवलोकन किया। इस अवसर पर uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने विकास परियोजनाओं के लिए प्रधानमंत्री का आभार जताया।
इस आजमगढ़ गढ़ को पिछली सरकारों के कारण अपराध और माफिया गतिविधियों का गढ़ बना दिया गया था। आज आदरणीय प्रधानमंत्री जी उसी आजमगढ़ में आकर के यहां पर मनी की बौछार कर रहे हैं। हजारों करोड़ रुपए की परियोजनाओं की सौगात देने के लिए आजमगढ़ आए हैं। आजमगढ़ को पिछले 10 वर्ष के अंदर न केवल सुरक्षा का एक बेहतर वातावरण देने के लिए बल्कि विकास और आधुनिक और इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ जोड़ने के लिए आजमगढ़ को लोक कल्याणकारी उन विभिन्न योजनाओं के साथ जोड़ने के लिए हम सब आदरणीय प्रधानमंत्री जी का हृदय से आभार व्यक्त करते हैं।
वक्त एक छोटे से ब्रेक का है। बुलेटिन में खबरें अभी और भी हैं, देखते रहिए DD News.
Tech startup solid था, प्लान था कड़क करना था समथिंग ग्रेट, पर शुरू से प्रॉब्लम्स ने घेरा यूं कि बिजनेस हुआ अपना लमलेट। बिजनेस गुरु की जरूरत थी खास, सीधे गए एसबीआई स्टार्टअप ब्रांच पे तो
खुल गया success.
Startup advisory and support SBI startup branch पे।
प्रधानमंत्री narendra modi वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए छत्तीसगढ़ में महतारी वंदन योजना की पात्र महिलाओं को आज योजना की पहली मासिक किस्त का वितरण करेंगे। ये योजना राज्य की पात्र विवाहित महिलाओं को मासिक प्रत्यक्ष लाभ अंतरण के रूप में एक हजार रुपए प्रति माह की वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए छत्तीसगढ़ में शुरू की गई है। महिलाओं का आर्थिक सशक्तिकरण सुनिश्चित करने, उन्हें वित्तीय सुरक्षा प्रदान करने, लैंगिक समानता को बढ़ावा देने और परिवार में महिलाओं की निर्णायक भूमिका को मजबूत करने के लिए इसकी परिकल्पना की गई है। ये योजना राज्य की सभी पात्र विवाहित महिलाओं को लाभ प्रदान करेगी, जिनकी आयु 1 जनवरी 2024 तक 21 वर्ष से अधिक है। विधवा, तलाकशुदा और परित्यक्त महिलाएं भी इस योजना के लिए पात्र होंगी। योजना से करीब 70 लाख महिलाओं को फायदा होगा। प्रधानमंत्री narendra modi राज्य मुख्यालय, जिला मुख्यालय, ब्लॉक मुख्यालय एवं नगरीय निकायों में आयोजित कार्यक्रमों से सीधे वर्चुअल जुड़कर लोगों को संबोधित करेंगे और हितग्राहियों से बात करेंगे। प्रधानमंत्री narendra modi सोमवार को सशक्त नारी विकसित भारत कार्यक्रम में भाग लेंगे और नई दिल्ली के भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा में नमो ड्रोन दीदियों द्वारा आयोजित कृषि ड्रोन प्रदर्शनी देखेंगे। देश भर में 11 अलग-अलग स्थानों से नमो ड्रोन दीदियां भी एक साथ ड्रोन प्रदर्शन में भाग लेंगी। कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री 1000 नमो ड्रोन दीदियों को ड्रोन भी सौंपेंगे। नमो ड्रोन दीदी और लखपति दीदी पहल विशेषकर ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाओं के बीच आर्थिक सशक्तिकरण और वित्तीय स्वायत्तता को बढ़ावा देने के प्रधानमंत्री के दृष्टिकोण का अभिन्न अंग है। इस दृष्टिकोण को आगे बढ़ाने के लिए प्रधानमंत्री लखपति दीदियों को भी सम्मानित करेंगे, जिन्होंने दीनदयाल अंत्योदय योजना, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के समर्थन से सफलता हासिल की है और अन्य स्वयं सहायता समूह के सदस्यों को उनके उत्थान के लिए प्रेरित कर रही हैं। प्रधानमंत्री प्रत्येक जिले में बैंकों द्वारा स्थापित बैंक लिंकेज शिविरों के माध्यम से स्वयं सहायता समूहों को रियायती ब्याज दर पर लगभग 8000 करोड़ रुपए के बैंक ऋण भी वितरित करेंगे। प्रधानमंत्री एसएचजी को लगभग 2000 करोड़ रुपए की पूंजी सहायता निधि भी वितरित करेंगे। प्रधानमंत्री स्वयं सहायता समूहों को लगभग 8000 करोड़ रुपए का बैंक ऋण और 2000 करोड़ रुपए का पूंजी सहायता कोष वितरित करेंगे। पीएम लखपति दीदियों को भी सम्मानित करेंगे। प्रधानमंत्री narendra modi कल द्वारका एक्सप्रेसवे का शुभारंभ करेंगे। द्वारका एक्सप्रेसवे के चालू होते ही मानेसर से दिल्ली के द्वारका तक पहुंचना बेहद आसान हो जाएगा। इससे न केवल समय बल्कि ईंधन की भी भारी बचत होगी। लोगों में भी द्वारका एक्सप्रेसवे को लेकर काफी खुशी है। लोगों का कहना है कि इससे दिल्ली के कई इलाकों में आना जाना काफी आसान हो जाएगा।
और आइए अब खबर पश्चिम बंगाल से। संदेश खाली मामले में आरोपी शाहजहां शेख को सीबीआई ने आज बशीरहाट की अदालत में पेश किया। कोर्ट पूर्व टीएमसी नेता की हिरासत पर आदेश सुनाएगी। इससे पहले कोलकाता उच्च न्यायालय के निर्देश पर कोलकाता पुलिस के अपराध जांच विभाग ने शाहजहां शेख की हिरासत सीबीआई को सौंप दी थी। पश्चिम बंगाल के नॉर्थ 24 परगना जिले का संदेश खाली गांव पिछले एक महीने से राजनीतिक हंगामे का केंद्र बना हुआ है। संदेश खाली मामले पर बीजेपी लगातार ममता सरकार पर हमलावर है। बंगाल बीजेपी आज बशीरहाट में चलो चलो संदेश खाली सभा कर रही है। पश्चिम बंगाल सरकार के रामनवमी पर सार्वजनिक अवकाश के फैसले को भाजपा ने राजनीतिक प्रपंच करार दिया है। भाजपा नेता अमित मालवीय ने ममता सरकार पर निशाना साधते हुए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा कि ममता बनर्जी जो हर बार जय श्री राम सुनते ही गुस्से से नीली हो जाती थी, वे पश्चिम बंगाल में रामनवमी जो कि 17 अप्रैल को है उसके लिए छुट्टी दे रही हैं। ऐसा उन्होंने अपनी हिंदू विरोधी छवि को बदलने के लिए किया है, हालांकि बहुत देर हो चुकी है। इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि उन्हें यह सुनिश्चित करना होगा कि रामनवमी के जुलूस पर कोई पथराव ना हो। क्या वह ये सुनिश्चित कर पाएंगी? कुछ ऐसा ही अमित मालवीय ने अपनी अपने ट्वीट में लिखा है। आज तृणमूल कांग्रेस पश्चिम बंगाल में अपने लोकसभा उम्मीदवारों की पहली सूची जारी करने वाली है। बताया जा रहा है कि तृणमूल कांग्रेस 42 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। साथ ही पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी आज कोलकाता के ब्रिगेड ग्राउंड पर एक रैली को भी संबोधित करने वाली हैं। और लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस की मुश्किलें कम नहीं हो रही हैं। राजस्थान में कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है। राजस्थान सरकार में पूर्व मंत्री राजेंद्र यादव और लालचंद कटारिया ने बीजेपी ज्वाइन कर ली है। पूर्व मंत्री राजेंद्र यादव और लालचंद कटारिया, पूर्व विधायक रिशपाल मिर्धा और आलोक बेनीवाल भाजपा में शामिल हो गए हैं। राजस्थान के सीएम भजनलाल शर्मा, राजस्थान की डिप्टी सीएम दिया कुमारी और प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी की मौजूदगी में कई कांग्रेस नेता बीजेपी में शामिल हुए। इस अवसर पर केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव भी मौजूद रहे। ओडिशा के सैंड आर्टिस्ट सुदर्शन पटनायक ने लोकसभा चुनाव से पहले मतदान के महत्व को अपनी कला के जरिए दर्शाया है। उन्होंने पहली बार मतदान करने वाले मतदाताओं के बीच जागरूकता बढ़ाने के लिए रेत कला बनाई। सुदर्शन ने अपनी कलाकारी में संदेश भी दिया है। उन्होंने लिखा कि मेरा पहला वोट देश के लिए। तो फर्स्ट टाइम वोटर्स को डेडिकेट करता हुआ उनका ये सैंड आर्ट है सुदर्शन पटनायक का। और वक्त एक छोटे से ब्रेक का है।
क्या लड्डू, हम यहाँ बैठे बैठे पैसे बना सकते हैं।
गाइस, मैं तुम्हारे बिजनेस आइडिया का बड़ा फैन हूं। अब बिजनेस चाहे जो भी हो, एसबीआई का करंट अकाउंट तो चाहिए ना। एसबीआई करंट अकाउंट से सिंप्लीफाइड बिजनेस ट्रांजैक्शंस और ग्रेट कस्टमर सर्विस। एसबीआई, देश का फैन।
देखो यार, जिंदगी का कोई भरोसा नहीं, पता नहीं कब फोटो पे हार चढ़ जाए और फैमिली का फ्यूचर, बच्चों की पढ़ाई खतरे में पड़ जाए। सो आज ही पॉलिसी बाजार से एक करोड़ का टर्म लाइफ इंश्योरेंस कराओ, सिर्फ पांच सौ पच्चीस रुपए महीने से शुरू।
क्या बात है, बहुत फिट लग रहा है आजकल, ट्रेनिंग कर रहा है। तीन महीने में पैसे डबल?
वाह, फास्ट और हाई रिटर्न्स भी।
क्या स्कीम है? कल तो नहीं थी यहाँ।
और कल होगा भी नहीं।
तूने कभी पांच ओवर में डबल सेंचुरी मारी है?
ऐसे स्कीम के बहकावे में आके हम धोखा खा सकते हैं।
और आरबीआई कहता है अपना पैसा सुरक्षित रखो और समझदारी से निवेश करो। अगर ज्यादा रिटर्न के पीछे भागोगे तो रिस्क भी उतना ही उठाओगे।
और फास्ट रिटर्न से बच के।
और फास्ट बॉलिंग से भी।
आरबीआई कहता है जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
मोदी सरकार की गारंटी, हर गरीब का मुफ्त इलाज। पचपन करोड़ लोगों को दी हर साल पांच लाख रुपए तक के मुफ्त इलाज की निश्चिंतता। हमारा संकल्प, विकसित भारत।
ईडी ने बिहार में अवैध रेत खनन मामले में लालू यादव के करीबी सुभाष यादव को गिरफ्तार कर लिया है। सुभाष यादव के कर्मचारी और करीबी से एजेंसी ने दो करोड़ पंद्रह लाख जब्त किया है। ईडी ने राजद नेता सुभाष यादव के आठ ठिकानों पर चौदह घंटे छापेमारी की। एजेंसी को दानापुर स्थित आवास से दो करोड़ कैश के अलावा अकूत संपत्ति से जुड़े दस्तावेज मिले हैं। सुभाष यादव 2019 में आरजेडी के टिकट पर लोकसभा चुनाव लड़ चुके हैं। उनके खिलाफ पटना में रेत के अवैध खनन को लेकर मामले दर्ज हैं और आयकर विभाग भी उनके यहां छापेमारी कर चुका है। केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम के तहत बौद्ध विकास के लिए अड़तीस परियोजनाओं का शिलान्यास किया। नई दिल्ली के शास्त्री भवन में आयोजित कार्यक्रम के दौरान स्मृति ईरानी ने कहा कि मोदी सरकार देश में बौद्ध विकास को लेकर प्रतिबद्ध है। उन्होंने देश भर में बौद्ध धर्म से जुड़े साहित्य और पांडुलिपि को संरक्षित करने के लिए आर्थिक सहायता देने के साथ ही हर तरह की मदद का भी आश्वासन दिया।
इंस्टीट्यूट ऑफ बुद्धिस्ट स्टडीज है और दिल्ली यूनिवर्सिटी में जो नया सेंटर हम एस्टेब्लिश करने जा रहे हैं, इन दोनों के समन्वय के साथ एक इंटरनेशनल एकेडमिक और स्किल सर्किट ऑफ बुद्धिज्म को भी आप सब वरिष्ठ और विशिष्ट लोग प्रपोज करें। भारत सरकार का अल्पसंख्यक मंत्रालय बुद्धिज्म का जो इम्प्रिंट विश्व भर में है उसके संदर्भ में हमारी जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स हैं, हमारा जो लिटरेचर है और कुछ ऐसी कल्चरल पद्धतियाँ हैं जिनको संरक्षण की ज़रूरत है, आप उसे मैप करके प्रपोजल के रूप में प्रस्तुत करें। हम कोशिश करेंगे कि पूरा आर्थिक सहयोग आपको मिले ताकि भारत की बुद्धिज्म की दृष्टि से जो अंतर्राष्ट्रीय स्पिरिचुअल जर्नी है उसको भी हम डेवलपमेंट प्लान में समाविष्ट कर सकें।
केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव ने राजस्थान के अलवर में कर्मचारी राज्य बीमा निगम उप क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन किया। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि सरकार ने कर्मचारी राज्य बीमा ईएसआई योजना के तहत बेहतर स्वास्थ्य देखभाल और सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए कई श्रमिक और नियोक्ता अनुकूल उपाय शुरू किए हैं। भूपेंद्र यादव ने कर्मचारी राज्य बीमा अस्पतालों में कीमोथेरेपी और डायलिसिस सेवाएँ शुरू करने जैसे उपायों पर जोर दिया। उन्होंने किडनी ऑस्ट्रेलिया में कार्यस्थल पर सुरक्षा और स्वास्थ्य पर तेईसवीं विश्व कांग्रेस के दौरान ईएसआईसी को आईएसएसए विजन जीरो 2023 पुरस्कार मिलने का भी उल्लेख किया। उन्होंने कहा कि सरकार देश के सभी श्रमिकों के लिए एक उदार और व्यापक स्वास्थ्य देखभाल और सामाजिक सुरक्षा प्रणाली के विकास के लिए प्रतिबद्ध है। कर्मचारी राज्य बीमा निगम उप क्षेत्रीय कार्यालय पाँच जिलों अलवर, खैरथल, तिजारा, कोटपुतली, बहरोड, भरतपुर और डीग के लगभग 24,500 नियोक्ताओं और लगभग 12 लाख लाभार्थियों की जरूरतों को पूरा करने में सुविधा होगी। ईएसआई योजना पहली बार राजस्थान राज्य में 2 दिसंबर 1956 को छह औद्योगिक केंद्रों जयपुर, जोधपुर, भीलवाड़ा, पाली, बीकानेर और लाखेरी में लागू की गई थी। वर्तमान में ये योजना राज्य के सभी 50 जिलों में लागू है और इसमें लगभग पंचानवे हजार नियोक्ता शामिल हैं। ईएसआईसी राजस्थान राज्य में लगभग 15 लाख बीमित श्रमिकों और लगभग अट्ठावन लाख लाभार्थियों की चिकित्सा आवश्यकताओं की देखभाल करता है। ईएसआईसी एक अग्रणी सामाजिक सुरक्षा संगठन है जो उचित चिकित्सा देखभाल जैसे व्यापक सामाजिक सुरक्षा लाभ प्रदान करता है। आज रेल यात्रियों को बड़ी असुविधा का सामना करना पड़ सकता है क्योंकि किसान संगठनों ने देश भर में रेल रोकों का आज आह्वान किया है। पंजाब हरियाणा सीमा पर आंदोलनकारी संगठनों ने सभी किसानों, मजदूरों और आम लोगों से आग्रह किया है कि वे बड़ी संख्या में रेल रोको में समर्थन करें। आज शाम चार बजे तक ट्रेन यात्रा कर रहे लोगों को परेशानी झेलनी पड़ सकती है।
और अभी जो हमारे पास खबर आ रही है, भारत और यूरोपीय समूह ईएफटीए के बीच समझौते पर हस्ताक्षर हो गया है। सौ अरब डॉलर के निवेश का मार्ग इससे प्रशस्त होगा। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल की उपस्थिति में समझौते पर हस्ताक्षर हुए हैं। ये अभी की खबर आ रही है, केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल की उपस्थिति में समझौते पर हस्ताक्षर हुए हैं। भारत और यूरोपीय समूह ईएफटीए के बीच समझौते पर हस्ताक्षर हो चुका है। एक लंबे समय से बातचीत चल रही थी। 100 अरब डॉलर के निवेश का इससे मार्ग प्रशस्त होगा। भारत और यूरोपीय संघ के बीच में फ्री ट्रेड को लेकर ये बातचीत हो रही थी। ईएफटीए पर एक लंबे समय से समझौते पर बातचीत जारी थी। तमाम उन पहलुओं पर दोनों ही पक्षों के बीच में लगातार चर्चाएँ हो रही थी, जो आज निर्णायक दौर पर भी पहुँची, जिसके संकेत बहुत पहले से मिलने शुरू हो गए थे। और अब 100 अरब डॉलर के बीच का एक तरह से दोनों देशों के बीच अब व्यापार होना संभव होगा। भारत और यूरोपीय समूह ईएफटीए पर के बीच समझौते पर हस्ताक्षर आज हो गए हैं। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल की उपस्थिति में समझौते पर यह हस्ताक्षर हुए हैं। यह अभी की खबर आ रही है और लगातार जिस तरह से भारत तमाम देशों के साथ फ्री ट्रेड को लेकर बात कर रहा है और उसी सिलसिले में मुक्त व्यापार समझौते में अब भारत और यूरोपीय संघ के बीच ये एक बड़ी एक तरह से उपलब्धि है। यूरोपीय समूह के साथ भारत अपनी इस बातचीत को एक लंबे समय से आगे बढ़ा रहा था, जिसमें अब बड़ी सफलता भारत और यूरोपीय समूह दोनों को मिली है। आने वाले समय में दोनों ही देशों, दोनों ही पक्षों को एक तरह से कहें तो एक बड़ी एक तरह से व्यापार और आर्थिक भागीदारी में सहूलियत होगी। साथ ही साथ <clears throat> दोनों ही पक्ष लंबे समय तक अब एक दूसरे के हितों को ध्यान में रखते हुए और तेजी से आगे बढ़ेंगे। भारत की विकास यात्रा में ये एक बड़ा कदम है। ईएफटीए ग्रुप के साथ किया व्यापारिक समझौता। इस समझौते के भारत भारत और ईएफटीए में समझौता हुआ है। आइसलैंड, लाइकस्टाइल, नॉर्वे और स्विट्जरलैंड के बीच ये समझौता हुआ है। इस समझौते से वस्तुओं, सेवाओं और निवेश में व्यापार आसानी से बढ़ सकेगा। ईएफटीए देशों को भारत हर तरह का, हर तरह की सहायता देगा। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल की उपस्थिति में समझौते पर हस्ताक्षर हुए हैं।
भारत ईएफटीए व्यापार और आर्थिक साझेदारी समझौते पर हस्ताक्षर, ये एक बड़ी खबर है और आने वाले समय में ईएफटीए देशों और भारत के बीच में व्यापार को बढ़ावा मिलेगा। भारत की विकास यात्रा में भी समझौते की अहम भूमिका होगी। भारत ने ईएफटीए ग्रुप के साथ किया व्यापारिक समझौता, 100 अरब डॉलर के निवेश का मार्ग होगा प्रशस्त। तो विकसित भारत की यात्रा में ये कुछ नए बड़े कदम आर्थिक विकास की तरफ हैं जो सामने आ रहे हैं। भारत और यूरोपीय समूह ईएफटीए के बीच समझौते पर हस्ताक्षर हुआ है। 100 अरब डॉलर के निवेश का मार्ग प्रशस्त हुआ है, यानी कि ये तमाम देश अब भारत में विभिन्न क्षेत्रों में निवेश कर सकेंगे, जिसके लिए एक लंबी प्रक्रिया रही और बातचीत जारी रही। ईएफटीए ब्लॉक के साथ ये समझौता काफी अहम है। भारत ने किया ईएफटीए समझौते पर हस्ताक्षर, 100 अरब डॉलर के निवेश का मार्ग प्रशस्त होगा। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल की उपस्थिति में इस समझौते पर हस्ताक्षर हुए हैं। भारत ने यूरोपीय मुक्त ईएफटीए के साथ व्यापार और आर्थिक भागीदारी समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। भारत और ईएफटीए के बीच 100 अरब डॉलर का प्री ट्रेड एग्रीमेंट है। निवेश के कई मौके अब आने वाले समय में बढ़ेंगे, ये एक बड़ी उपलब्धि कह सकते हैं। <clears throat> इंडिया ईएफटीए, भारत और ईएफटीए करेगा व्यापार। आने वाले समय में 100 अरब डॉलर का प्री ट्रेड एग्रीमेंट जो हुआ है, उस दिशा में कई ऐसे क्षेत्र होंगे, सेवा क्षेत्र में निवेश को बढ़ावा मिलेगा। हम आपको बता दें, अपने दर्शकों को अभी ये जानकारी दे दें, भारत ने आज नई दिल्ली में यूरोपीय मुक्त व्यापार संघ ईएफटीए के साथ व्यापार और आर्थिक भागीदारी समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। ये हस्ताक्षर वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल की मौजूदगी में किए गए हैं। और इस मौके पर केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने कहा भी कि समझौते के तहत यूरोपीय मुक्त व्यापार संघ के देश भारत में 100 अरब डॉलर का निवेश करेंगे। इससे रोजगार के कई अवसर पैदा होंगे। इन देशों में आइसलैंड, लिस्टेनस्टाइन, नॉर्वे और स्विट्जरलैंड शामिल है।
सेवा क्षेत्र में निवेश को बढ़ावा मिलेगा। आज के इस भारत और ईएफटीए के समझौते के साथ व्यापार समझौता आने वाले समय में कई बड़े नए अवसर लेके आएगा। प्रधानमंत्री narendra modi ने ऐतिहासिक समझौते पर खुशी जताई है। आज के इस बड़े समझौते पर प्रधानमंत्री narendra modi ने भी खुशी जताई है। भारत और यूरोपीय समूह ईएफटीए के बीच जो समझौता हुआ है, आने वाले समय में ये समझौता कई नए अवसर खोलने जा रहा है निवेश के क्षेत्र में, और जो नए क्षेत्र हो सकते हैं उसमें परिवहन, आईटी, ऑडियो विजुअल क्षेत्र, ये कुछ ऐसे प्रमुख घरेलू सेवा क्षेत्र हैं जहां निवेश और निर्यात को बढ़ावा देने में अब मदद मिलेगी समझौते के तहत। हम आपको बता दें, यूरोपीय मुक्त व्यापार संघ के सदस्य आइसलैंड, लिक्टेंस्टीन, नॉर्वे और स्विट्जरलैंड हैं। और इसके कई बड़े एक तरह से प्रधानमंत्री narendra modi का संदेश भी आप अपने टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं। The tenth of March 2024 marks a new turn of a प्रधानमंत्री narendra modi ने भी इस समझौते पर खुशी जताई है। भारत और ईएफटीए देशों के बीच इस समझौते पर प्रधानमंत्री ने अपने संदेश में कहा है कि ये एक बड़ा मौका है। उनका कहना है कि दोनों ही एक तरह से इन सभी देशों के लिए और भारत के लिए निवेश और आर्थिक क्षेत्र में कई नए बड़े मौके सामने आएंगे। भारत ने ईएफटीए ग्रुप के साथ किया व्यापारिक समझौता, प्रधानमंत्री narendra modi ने खुशी जताई है। पीएम ने कहा कि आज के दिन भारत और ईएफटीए ग्रुप देशों के बीच संबंधों में एक महत्वपूर्ण मोड़ की शुरुआत हुई है। प्रधानमंत्री narendra modi ने कहा कि भारत ईएफटीए व्यापार समझौता खुले, निष्पक्ष और न्याय संगत व्यापार के प्रति हमारी साझा प्रतिबद्धता का प्रतीक है। pm modi ने अपने लिखित संदेश में कहा कि भारत ईएफटीए व्यापार और आर्थिक साझेदारी समझौते टीईपीए पर हस्ताक्षर करने में शामिल वार्ताकारों और हस्ताक्षरकर्ताओं को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। हम आपको बता दें कि इस समझौते के तहत भारतीय प्रसंस्कृत कृषि उत्पादों को भी ईएफटीए देशों में अधिक बाजार पहुंच मिल सकेगी। आप इसके अलावा जो क्षेत्र हैं उनमें फार्मा, चिकित्सा उपकरण और प्रसंस्कृत खाद्य जैसे क्षेत्रों को भी समझौते में शामिल किए जान किया गया है। सोया, डेयरी और संवेदनशील कृषि उत्पादों जैसी वस्तुओं को बहिष्कार सूची में रखा गया है। तो ये एक बड़ा, एक तरह से एक बड़ी खबर है भारत के लिए भी, भारत के आर्थिक जगत के लिए भी, और भारत और ईएफटीए देशों के बीच का ये समझौता बेहद अहम माना जा रहा है। वक्त एक छोटे से ब्रेक का है।